Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम आपको गोवर्धन महाराज बनाना बताएंगे। गोवर्धन पूजा के लिए गोवर्धन महाराज कैसे बनाए जाते हैं, वो भी बहुत ही सरल तरीके से। यहाँ पर मैंने फर्श को पहले साफ कर लिया है, पानी से अच्छे से धो लिया है। उसके बाद मैं गोबर से शेप बना रही हूँ कि हमें गोवर्धन महाराज कितने बीच में बनाने हैं। तो यहाँ पर पहले मैंने गोबर से बाउंड्री बना ली है। अब हम गोवर्धन महाराज का स्केच बना लेंगे। तो हमने यहाँ पर गोवर्धन महाराज का पहले से ही एक खड़िया से या चाक से किसी से भी आप स्केच बना लीजिए, तो गोवर्धन महाराज बनाने में आपको आसानी होगी। हमने यहाँ पर पहले से ही स्केच बना के रखा है। अब हम आपको गोवर्धन महाराज बनाना बता रहे हैं। हमने पहले मुंह बना लिया है, उसके बाद हम गो गोवर्धन महाराज की गर्दन बना रहे हैं, उनका धड़ बना रहे हैं, शरीर बना रहे हैं। यदि आप गोवर्धन महाराज का पहले से स्केच बनाकर रखते हैं तो आपको गोवर्धन महाराज बनाने में बहुत ही आसानी होती है और बहुत जल्दी बन जाते हैं और बहुत ही सरल तरीका है ये गोवर्धन महाराज बनाने का। तो यहाँ पर हमने तो अब हमने यहाँ पर गोवर्धन महाराज का शरीर भी बना लिया है। अब हम उनके हाथ बना रहे हैं और दुपट्टा बनाएंगे, साथ ही हम उनका दुपट्टा भी बनाते जाएंगे। जब आप गोवर्धन महाराज बनाएं तो अपने पास स्केल रखिए या फिर कोई लकड़ी की फंटी वगैरह रखिए, कोई लकड़ी का टुकड़ा ले लीजिए जैसे मेरे पास है, उससे आप सेट करते जाएंगे और फिनिशिंग देते जाएंगे। इससे क्या महाराज में फिनिशिंग बहुत अच्छे से आ जाएगी और बहुत ही आसानी से गोवर्धन महाराज अच्छे से सफाई से बनकर तैयार हो जाएंगे।
हुआ।
लकड़ी के टुकड़े से बहुत अच्छे से सेट हो जाते हैं गोवर्धन महाराज। अब हम इसी तरह से दूसरा हाथ भी बना लेंगे और दुपट्टा भी बना लेंगे। यहाँ पर हम दूसरा हाथ भी बना रहे हैं और दुपट्टा भी बना रहे हैं। फ्रेंड्स, गोवर्धन महाराज की पूजा कैसे की जाती है, इसकी पूजा विधि क्या है, गोवर्धन महाराज की पूजा सामग्री क्या है, इसका वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर बहुत जल्द मिल जाएगा। उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहां जाकर आप चेक कर सकते हैं। हर साल दीपावली के त्यौहार का इंतज़ार आपको भी रहता ही होगा। पाँच दिन चलने वाला दीपोत्सव का हर दिन एक नया पर्व होता है। धनतेरस के बाद नरक चौदस, दीपावली और अगला दिन होता है गोवर्धन पूजा। दीपों का पर्व यूँ तो भगवान राम की घर वापसी और माता लक्ष्मी के पूजन के साथ मनाया जाता है, पर गोवर्धन पूजा वाले दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा होती है। साथ ही गाय के गोबर से गोवर्धन देव बनाकर उन्हें पूजने की परंपरा भी रही है। कार्तिक महीने में शुक्ल पक्ष के पहले दिन यानी प्रतिपदा के दिन ये पर्व आता है। अब हम गोवर्धन महाराज के पैर बना लेंगे।
अन्नकूट पर्व मनाने से मनुष्य को लंबी आयु तथा आरोग्यता की प्राप्ति होती है। साथ ही दरिद्रता का नाश होकर मनुष्य जीवन पर्यंत सुखी और समृद्ध रहता है। ऐसा माना जाता है कि यदि इस दिन कोई मनुष्य दुखी रहता है तो वह वर्ष भर दुखी ही रहेगा। इसलिए हर मनुष्य को इस दिन प्रसन्न रहकर भगवान श्री कृष्ण को प्रिय अन्नकूट उत्सव को भक्तिपूर्वक तथा आनंदपूर्वक मनाना चाहिए। जब कृष्ण ने ब्रजवासियों को मूसलधार वर्षा से बचाने के लिए सात दिन तक गोवर्धन पर्वत को अपनी सबसे छोटी उंगली पर उठाकर इंद्र का मान मर्दन किया था, उनके सुदर्शन चक्र के प्रभाव से ब्रजवासियों पर जल की एक भी बूंद नहीं पड़ी। सभी गोप गोपिकाएं उसकी छाया में सुखपूर्वक रहे। तब ब्रह्मा जी ने इंद्र को बताया कि पृथ्वी पर श्री कृष्ण ने जन्म ले लिया है, उनसे बैर लेना उचित नहीं है। तब श्री कृष्ण अवतार की बात जानकर इंद्रदेव अपने इस कार्य पर बहुत लज्जित हुए और भगवान श्री कृष्ण से क्षमा याचना की। भगवान श्री कृष्ण ने सातवें दिन गोवर्धन पर्वत को नीचे रखा और हर वर्ष गोवर्धन पूजा करके अन्नकूट उत्सव मनाने की आज्ञा दी। तभी से यह उत्सव अन्नकूट के नाम से भी मनाया जाने लगा। यहाँ पर हमने गोवर्धन महाराज के पैर भी बना लिए हैं। अब हम उनका हाथ बनाएंगे और गोवर्धन पर्वत बनाएंगे जो उन्होंने अपनी एक उंगली पर उठा के रखा है। फ्रेंड्स, शायद आपको देखने में ये कठिन लग रहे हैं। आप स्केच बनाकर यदि गोवर्धन महाराज बनाएंगे तो बहुत ही सरल तरीके से बन जाते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। एक बार आप इस तरह से ट्राई करके देखिए गोवर्धन महाराज बनाने के लिए। अब हम उनके बाल बना लेंगे। फ्रेंड्स, गोवर्धन महाराज अलग-अलग तरीके से बनाए जाते हैं। लोग अपनी सुविधा के अनुसार जैसे उनको बनाना आता है वो वैसा ही बना लेते हैं। अब हम दूसरी तरफ भी उनके बाल बना लेंगे। अब हम गोवर्धन महाराज का मुकुट बनाएंगे। मुकुट आप अपनी तरह से कोई भी शेप दे सकते हैं मुकुट की। मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से शेप दी हुई है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर हमने गोवर्धन महाराज का मुकुट भी बना लिया है। मुकुट बनकर रेडी भी हो चुका है।
देखिए कितने सुंदर तरीके से भगवान का मुकुट बनकर रेडी हो चुका है।
अब हम गाय माता बना लेंगे। यहाँ पर हम चार गाय माता बना लेंगे। उनकी पहले हम नाद बनाएंगे जिसमें वे भोजन करती हैं, और फिर हम गाय बना लेंगे इस तरह से।
क्योंकि गोवर्धन महाराज की पूजा में विशेष रूप से गाय की पूजा की जाती है। अब हमारी गाय भी बनकर रेडी हो चुकी हैं तो हम अब बाउंड्री के बाहर एक चौधरी बना देंगे। अब हम गोवर्धन महाराज को कपड़े पहनाएंगे। तो हम यहाँ पर खीलों से इनका श्रृंगार कर रहे हैं। इस तरह से आप इनका खीलों से श्रृंगार भी कर सकते हैं। आप गोवर्धन महाराज का कई तरीके से श्रृंगार कर सकते हैं, खीलों से कर सकते हैं, गुलाल से कर सकते हैं, जो रंगोली वाले कलर आते हैं उनसे भी कर सकते हैं, फूलों से भी कर सकते हैं। आपको जो सुविधा लगे आप उनसे भगवान का श्रृंगार कीजिए। मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से भगवान का श्रृंगार किया है। थोड़ा सा मैं आपको दिखाऊंगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, मैं पूरा वीडियो आपको श्रृंगार का नहीं दिखा पाऊंगी। जो मैंने आपको थोड़ा सा आइडिया दिया है आप उसी तरह से गोवर्धन महाराज का श्रृंगार कर सकते हैं। और यदि आप इनका श्रृंगार नहीं करना चाहते हैं तो बिना श्रृंगार किए भी आप इनकी पूजा कर सकते हैं। और आप इनका श्रृंगार करना चाहते हैं तो आप इनका श्रृंगार खीलों से भी कर सकते हैं। और यदि आपके पास कलर नहीं है, रंगोली वाले भी कलर नहीं है, तो आप इस तरह से सिर्फ खीलों से भगवान का श्रृंगार करके पूजा कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने गोवर्धन महाराज की पेपर से आंख बनाकर भी लगा दी है। और यदि आप चाहें तो उनकी आंखें खीलों से भी बना सकते हैं। तो हमारे गोवर्धन महाराज बनकर रेडी हो चुके हैं। मैंने कुछ इस तरह से इनका श्रृंगार किया हुआ है। तो आपको हमारा ये छोटा सा वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल Right choice Neeraj को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। आप सभी को गोवर्धन महाराज की लख लख बधाइयाँ।